नमस्कार दोस्तों, मैं अर्जुन राजपुरोहित। काफ़ी बार कमेंट सेक्शन में सवाल पूछे जाते हैं कि Amazon पे जो है वो हम अपनी सेल्स कैसे इंक्रीज़ कर सकते हैं, या फिर हमने प्रोडक्ट लिस्ट कर दिया लेकिन सेल्स जो है वो उतनी ज़्यादा नहीं आ रही, या फिर जो वो बिल्कुल भी नहीं आ रही। तो ऐसे कौन से पॉइंट्स है या फिर ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिन पे हम वर्क कर सकते हैं हमारी सेल को जो है वो इंक्रीज़ करने के लिए और ऑर्डर्स जो है वो बढ़ाने के लिए। तो आज इस वीडियो में मैं आपके साथ में इसी से रिलेटेड पॉइंट्स जो है वो डिस्कस करने वाला हूँ कि भाई कौन से कौन सी चीज़ों पर हम फोकस करके या काम करके अपनी सेल्स को जो है वो Amazon पे इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो सबसे पहली चीज़ आती है ना, वो आती है अपनी लिस्टिंग्स को मोबाइल के हिसाब से ऑप्टिमाइज़ करना। अभी देखिए ज़्यादातर सेलर्स जब लिस्टिंग करते हैं तो वो या तो डेस्कटॉप से करते हैं या लैपटॉप से करते हैं, मतलब पीसी से जो लिस्टिंग्स करते हैं। अब डेस्कटॉप में जो या लैपटॉप में जो है वो प्रोडक्ट डिटेल पेज का प्रीव्यू अलग आता है, मोबाइल में अगर हम देखेंगे तो प्रीव्यू जो है वो हमें अलग मिलेगा। अब जितने भी बायर्स होते हैं ना, ज़्यादातर बायर जो है वो मोबाइल से शॉपिंग करते हैं। तो यहाँ पे एक कन्फ्यूजन रह जाता है कि भी बायर्स को जो है वो प्रोडक्ट अलग तरीके से दिखता है, थोड़ा बहुत प्रोडक्ट डिटेल पेज, और डेस्कटॉप में जब हम देखते हैं तो हमें अलग तरीके से दिखता है। मैं आपको यहाँ पे लाइव एग्जाम्पल से दिखाता हूँ। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पे Amazon पे जाके एक प्रोडक्ट सर्च कर रहा हूँ, जैसे ये चॉपर फॉर किचन मैंने सर्च किया, यहाँ पे देखिए पिजन का एक प्रोडक्ट जो है वो यहाँ पे लिस्टिंग हो रखा है। अब यहाँ पे सेम चीज़ मैं मोबाइल में सर्च करता हूँ। अब देखिए ये प्रोडक्ट जो है वो अगर हम डेस्कटॉप में देखेंगे तो यहाँ पे इसका जो टाइटल है वो वेजिटेबल्स एंड फ्रूट तक यहाँ पे पूरा दिखा रहा है, लेकिन जब मोबाइल में हम देखेंगे तो मोबाइल में इसका टाइटल जो है वो और छोटा शो कर रहा है, मतलब एफर्टलेसली तक ही जो है वो इसका टाइटल आ रहा है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे, मतलब कि मोबाइल में टाइटल जो है वो कम दिखता है इन कंपेयर टू डेस्कटॉप। तो ये हमें इंश्योर होना पड़ेगा कि जब भी हम टाइटल डाल रहे हैं, जो भी प्रोडक्ट की मेन चीज़ें हैं या मेन इसके जो पॉइंट्स हैं या मेन ऐसा कह सकते हैं जो प्रोडक्ट को डिस्क्राइब करते हैं, वो टाइटल के शुरू में होने चाहिए, ताकि अगर कोई कस्टमर उसे मोबाइल पे सर्च कर रहा है तो जो मेन पॉइंट्स है वो उन्हें मोबाइल में भी दिखे। ऐसा ना हो कि हम लिस्टिंग कर रहे हैं फिर हम डेस्कटॉप में चेक करें कि डेस्कटॉप में अच्छे तरीके से दिख रहा है, ठीक है, लेकिन हमें मोबाइल में भी चेक करने की जरूरत है। हमें मोबाइल के हिसाब से जो अपनी लिस्टिंग को ऑप्टिमाइज़ करना पड़ेगा। यहाँ पे अगर आप कुछ प्रोडक्ट्स देखेंगे ना तो वो ऐसे हैं जिनके मोबाइल में टाइटल कंप्लीट आ रहे हैं या पूरे आ रहे हैं, वहीं काफ़ी सारे ऐसे हैं जिनके मोबाइल में टाइटल कंप्लीट आ ही नहीं रहे हैं। तो एक ये चीज़ हमें ध्यान देने की बहुत ज़रूरत है जब भी हम टाइटल जो है वो डिसाइड करें। उसके बाद में अगर हम प्रोडक्ट के ऊपर क्लिक करते हैं, डेस्कटॉप में और मोबाइल में दोनों जगह पे मैं यहाँ पे प्रोडक्ट ओपन कर रहा हूँ। मोबाइल में देखिए, मोबाइल में एक बुलेट पॉइंट दिखा रहा है, उसके नीचे शो मोर का ऑप्शन आ रहा है। बुलेट पॉइंट जो है वो यहाँ पे काफ़ी बड़ा जो है वो लिखा गया है, काफ़ी ज़्यादा कैरेक्टर्स जो है वो इसके अंदर डाले गए हैं। यहाँ पे एक ही बुलेट पॉइंट हमें शो कर रहे हैं। अगर बुलेट पॉइंट थोड़ा छोटा होता तो शायद तक यहाँ पे जो है वो दो बुलेट पॉइंट हमें शो कर देते। डेस्कटॉप पे अगर हम देखते हैं तो हमें सारे बुलेट पॉइंट्स जो है वो शो करते हैं। तो ये भी एक मेन डिफरेंस हो जाता है मोबाइल व्यू में और डेस्कटॉप व्यू में। तो ये भी हमारे लिए मस्ट इंपॉर्टेंट है कि जो भी हम बुलेट पॉइंट्स डाल रहे हैं वो शॉर्ट एंड स्वीट रखें, मतलब ऐसा नहीं है कि उसको अननेसेसरी हम लंबा खींच रहे हैं या ज़्यादा बड़ा कर रहे हैं, और हद से ज़्यादा बड़ा लिखने से मुझे नहीं लगता कि भी एसईओ में भी इसका कोई बेनिफिट होता होगा। मेन मेन पॉइंट जो है वो अगर हम कवर करें इसके अंदर शॉर्ट एंड स्वीट तरीके से, तो एक तो ये मोबाइल में दिखेगा और दूसरी चीज़ ज़्यादा जो है वो क्लटर नहीं लगेगा या फिर ज़्यादा जो है वो मैसेज नहीं होगा व्यूवर्स के लिए। तो ये दूसरी चीज़ जो है वो हमें ध्यान देने वाली है। तीसरा, अगर हम इसको स्क्रॉल करें और इसके एनहेंस ब्रांड कंटेंट या फिर ए प्लस कंटेंट की बात करें तो ए प्लस कंटेंट का भी प्रीव्यू मोबाइल में और डेस्कटॉप में जो है वो दोनों में अलग अलग हो जाता है। तो देखिए टाइटल मोबाइल डेस्कटॉप में चेंज हो रहे हैं, ए प्लस कंटेंट भी जो है वो मोबाइल डेस्कटॉप में चेंज हो रहे हैं, क्योंकि मोबाइल्स में ब्लॉक जो है वो अलग तरीके से दिख रहे हैं, डेस्कटॉप में जो है वो ब्लॉक अलग तरीके से दिखते हैं। इवन बुलेट पॉइंट भी जो है वो मोबाइल और डेस्कटॉप पे अलग अलग तरीके से हो रहे हैं। तो इस पर हमें ध्यान देने की जरूरत है कि हम जो भी लिस्टिंग करें ना वो एटलीस्ट हम इस तरीके से ऑप्टिमाइज़ करें कि ज़्यादातर कस्टमर्स जो हमारे मोबाइल डिवाइसेस से शॉपिंग करने वाले हैं उनको जो है वो हमारा प्रोडक्ट की जो जो मेन चीज़ें हैं या फिर जो जो ऐसी चीज़ें हैं जो उन्हें बताना ज़रूरी है, डिस्क्राइब करना ज़रूरी है, तो वो हम टाइटल में सही तरीके से मेंशन करें, बुलेट पॉइंट में सही तरीके से मेंशन करें, ताकि मोबाइल डिवाइसेज में भी जो है वो बायर्स अच्छे तरीके से देख पाएँ और उन्हें जो समझ पाएँ। अब उसके बाद में जो दूसरी चीज़ है वो प्रोडक्ट रैंकिंग के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए जब हम प्रोडक्ट लिस्ट करते हैं ना और हमारा प्रोडक्ट सेल होना शुरू होता है, तो जब हमारा प्रोडक्ट आउट ऑफ स्टॉक हो जाता है या काफ़ी समय तक आउट ऑफ स्टॉक रहता है तो उस प्रोडक्ट की रैंकिंग जो है वो ख़राब होती है, ये बात आप सबको पता ही है। अब यहाँ पे होता क्या है कि जैसे मान लीजिए हम फुलफिल्ड बाय Amazon यूज़ कर रहे हैं, हमने प्रोडक्ट भेज दिया Amazon के एफ बी ए वेयर हाउस में, F B A ware house में सेल हुए। अब F B A ware house में क्या होता है कि कई बार ऐसा हो जाता है कि हमें वहाँ पे भेजने में टाइम लग जाता है। मान लीजिए वहाँ से आउट ऑफ स्टॉक हो गया, हमें वहाँ पे भेजने में टाइम लग गया, तो तब तक हमारा प्रोडक्ट जो है वो आउट ऑफ स्टॉक रहता है। ऐसे में सेलर्स क्या करते हैं कि उस लिस्टिंग को एफ बी ए से आउट ऑफ स्टॉक हो गया, फिर उसको कन्वर्ट करते हैं, फिर मर्चेंट फुलफिल में इन्वेंट्री डालते हैं, फिर जब वापस वो एफ बी ए में बेचते हैं तो फिर उसको कन्वर्ट करते हैं। तो ऐसा ना करके हम क्या कर सकते हैं, हम सेम ए एस I N के ऊपर दो ऑफर्स डाल सकते हैं, पहला फुलफिल्ड बाय Amazon का और दूसरा मर्चेंट फुलफिल्ड का। तो कुछ इन्वेंट्री जो है वो हमने फुलफिल्ड बाय Amazon में भेज दी और कुछ इन्वेंट्री जो है वो हमने मर्चेंट फुलफिल्ड में रख ली। तो जैसे ही वहाँ से आउट ऑफ स्टॉक होता है तो हमारा मर्चेंट फुलफिल्ड की इन्वेंट्री जो है वो यहाँ पे रहेगी, मतलब कि वो प्रोडक्ट जो है वो सोल्ड आउट नहीं होगा। एक तरीके से दोनों ऑफर जो है उसके ऊपर लाइव रहेंगे। तो फुलफिल्ड बाय Amazon से मतलब Amazon वेयर हाउस से आउट ऑफ स्टॉक होते ही वो मर्चेंट फुलफिल्ड वाली इन्वेंट्री जो है वो वहाँ पे शो करने लग जाएगी। हम सिंपली क्या कर सकते हैं, जैसे मान लीजिए हमारा प्रोडक्ट है उसको फुलफिल्ड बाय Amazon हमने कन्वर्ट करके रखा हुआ है। हमें दूसरी चीज़ क्या करनी है, हमें ऐड ए प्रोडक्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद में जो ऑप्शन आता है कि I am selling a product that already listed on Amazon, उस पर जो है वो हमें क्लिक करके वहाँ पे सेम ए एस I N डालना है और उस ए एस I N की जो है वो एक कॉपी क्रिएट करनी है और उसको हम जो है वो फुलफिल्ड बाय मर्चेंट रख सकते हैं। तो एक ही प्रोडक्ट हमारा जो है वो फुलफिल्ड बाय Amazon भी हो जाएगा, फुलफिल्ड बाय मर्चेंट भी हो जाएगा। तो इससे क्या होगा कि हमारी लिस्टिंग जो है वो सोल्ड आउट नहीं दिखाएगी Amazon की वेबसाइट पे, दोनों हम जो है वो एक लिस्टिंग में मैनेज कर पाएंगे ईजिली। तो ये चीज़ भी जो है वो हम कर सकते हैं ताकि Amazon के एल्गोरिदम में जो है वो प्रोडक्ट की रैंकिंग हमारी इंप्रूव हो। अब उसके बाद में जो नेक्स्ट चीज़ आती है ना वो आती है क्यू एन ए सेक्शन। देखिए Amazon पे जो प्रोडक्ट डिटेल पेज होता है ना वहाँ पे बायर को ऑप्शन मिलता है प्रोडक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन पुट करने का। अब यहाँ पे देखिए देखने वाली चीज़ ये है कि जब भी कोई बायर वहाँ पे क्वेश्चन डाल रहा है प्रोडक्ट से रिलेटेड या फिर कोई भी क्वेरी डाल रहा है, तो जाहिर सी बात है कि वो बायर की क्वेरी प्रोडक्ट डिटेल पेज से शो नहीं हो रही, मतलब उनको प्रोडक्ट की डिस्क्रिप्शन से या फिर प्रोडक्ट की इमेजेस से या फिर टाइटल से समझ में नहीं आ रही कोई चीज़, या फिर वो चीज़ वहाँ पे है नहीं, इसलिए बायर जो है वो उसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछ रहा है। वो क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि भाई ये जो है वो कैसे काम करता है या फिर ये जो है वो इसके साथ में कॉम्पिटेबल है या नहीं है, वो क्वेश्चन किसी भी तरीके के रह सकते हैं। तो एज ए seller हमारे लिए मस्ट इंपॉर्टेंट है कि हम जितने भी बायर्स की वहाँ पे क्वेरीज हैं वहाँ पे उनके जो है वो आंसर करें। उनके आंसर करने का यहाँ पे बेनिफिट पहला तो ये हुआ कि जब हम आंसर करते हैं तो वहाँ पे दिखाता है कि भाई ये जो आंसर है वो seller ने किया है। seller का बेस तो जो है वो वहाँ पे आएगा ही आएगा। उसके बाद में अगर और भी जो बायर्स होते हैं जिनके मन में सेम डाउट रहता है या सेम क्वेरी रहती है तो वो भी जो है वो वहाँ पे पढ़ सकते हैं, वहाँ से देख सकते हैं और यहाँ पे सेल में जो है वो कन्वर्ट होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं कस्टमर्स के। इवन मैंने खुद ने भी ऑब्जर्व किया है कि जब हम शॉपिंग करते हैं तो कई बार हमें मालूम नहीं होता कि भी ये जो पर्टिकुलर प्रोडक्ट है ये इसके साथ में कॉम्पेटेबल होगा या नहीं होगा। इवन लास्ट टाइम मैंने जो है वो कैमरे के लिए बैटरी परचेज़ की थी, तो मैंने वहाँ पे जो क्यू एन ए वाला सेक्शन है ना, वहाँ पे जाके देखा था कि ये जो बैटरी है ये मेरे कैमरे के साथ में कॉम्पेटेबल है या नहीं है। तो ये एक ऐसी चीज़ है जहाँ पे हमें एक्टिव रहना चाहिए और एक्टिवली जो है वो रिस्पॉन्ड करना चाहिए। कई बार मैंने देखा है कि सेलर्स जो है वो बायर के क्वेश्चन आंसर करता ही नहीं है, तो ये भी चीज़ें जो है वो करने जैसी हैं और इसको अगर हम करते हैं तो इवन हमारे प्रोडक्ट की रैंकिंग भी इंप्रूव हो सकती है और जो नए बायर्स वहाँ पे आ रहे हैं उनके सेल में कन्वर्ट होने के चांसेस भी जो है वो बढ़ सकते हैं। उसके बाद में जो नेक्स्ट चीज़ आती है ना, वो आती है कंप्लीट लिस्टिंग को ऑप्टिमाइज करना। और ये चीज़ इवन मैंने खुद ने प्रैक्टिकली करके देखी है। देखिए मेरा ना एक प्रोडक्ट था, एक पार्टी फैन था, ठीक है। उस प्रोडक्ट की मैंने पहले इंडिविजुअल लिस्टिंग कर रखी थी, दो तीन कलर्स में जो वो अवेलेबल था, मैंने दो तीन उसकी जो वो लिस्टिंग कर रखी थी, ज़्यादा जो वो लिस्टिंग पे ध्यान दिया नहीं था। और इवन मैंने खुद ने भी देखा है कि ज़्यादातर seller जब लिस्टिंग करते हैं ना तो वो बेसिक बेसिक चीज़ें जो फिल करते हैं, प्रोडक्ट की इमेज डालते हैं और दैट्स इट हो गए, और उसके बाद में वो वेट करते हैं कि ऑर्डर आए। मेरे साथ में भी ऐसा ही था, वो जो पर्टिकुलर था वो मैंने लिस्ट करके रखा हुआ था। कुछ टाइम बाद मुझे लगा कि नहीं यार इसको थोड़ा सा इंप्रूव करना चाहिए, तो मैंने उसमें क्या ऐड किया, मैंने उस प्रोडक्ट के जो है वो अच्छे तरीके से वेरिएशंस बनाए। पहले जो अलग अलग लिस्टिंग्स थी उनको एक ही वेरिएशन में डाला, वेरिएशन बनाने के बाद में उसका ए प्लस कंटेंट जो है वो क्रिएट किया, प्रोडक्ट की डिस्क्रिप्शन और बहुत सारी चीज़ें चेंज की, टाइटल चेंज किया और इमेजेस पे भी जो है वो थोड़ा बहुत काम किया। और ये सब करने के बाद में जो रिजल्ट थे ना वो वाकई में बहुत शानदार थे। मतलब जो प्रोडक्ट के दस दिनों में भी एक दो ऑर्डर नहीं आते थे, उसके एक दिन में पाँच से दस ऑर्डर जो है वो उसके आने लगे। और ये चीज़ तो मैंने खुद ने एक्सपीरियंस की है, तो मैं आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ। तो हम जो है वो लिस्टिंग को अच्छे से ऑप्टिमाइज़ करें। ऑप्टिमाइज़ करने का मतलब ये है कि Amazon का जो एल्गोरिदम है वो उसे जो है वो अच्छे तरीके से समझ पाए और उसके बाद में जो बायर्स हैं वो भी प्रोडक्ट को जो है वो अच्छे तरीके से समझ पाए। अब ऑप्टिमाइजेशन में हम क्या कर सकते हैं, देखिए हम प्रोडक्ट का ए प्लस कंटेंट जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। ए प्लस कंटेंट काफ़ी हेल्प करता है प्रोडक्ट को रैंक करवाने में और बायर को भी प्रोडक्ट की अंडरस्टैंडिंग देने में। उसके बाद में हम प्रोडक्ट की Videos डाल सकते हैं। मैंने पहले भी इससे रिलेटेड एक वीडियो बनाई थी कि भी हम Amazon पे प्रोडक्ट की वीडियो कैसे डाल सकते हैं। वीडियो का ना बहुत इंपॉर्टेंट रोल है आजकल सेल्स में जो है वो कन्वर्ट करने में। देखिए कोई भी बायर जब आपके पेज पे विजिट करता है, प्रोडक्ट डिटेल पेज पे विजिट करता है, उसके बाद में अगर उन्हें वीडियो मिलती है वहाँ पे जहाँ पे हम लाइव इन एक्शन बताते हैं कि भी प्रोडक्ट जो है वो कैसे काम कर रहा है या कैसे उनकी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकता है या फिर कैसा दिखता है, तो उसका ना एक अलग इंप्रेशन होता है। फोटोज़ के मुकाबले, फोटोज़ के कंपेरिजन में वीडियो जो है वो बहुत ज़्यादा हेल्प करता है बायर को डिसीजन लेने में और सेल्स में जो है वो कन्वर्ट होने में। तो वीडियो जो है वो यहाँ पे मस्ट इंपॉर्टेंट है कि अगर हमारा प्रोडक्ट ऐसा है जिसकी वीडियो हम बना सकते हैं, वीडियो में शोकेस कर सकते हैं, तो ये डेफिनेटली जो है वो वहाँ पे होनी चाहिए। उसके बाद में हम क्या कर सकते हैं लिस्टिंग ऑप्टिमाइजेशन के लिए कि भी हम वेरिएशन जो है वो भी क्रिएट कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे आपको एक एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ कि मेरा एक प्रोडक्ट है पार्टी फैन और उसके है ना पाँच छः कलर्स अवेलेबल है। अब मैंने क्या कर रखा है, मैंने सबकी इंडिविजुअल लिस्टिंग कर रखी है। जैसे मान लीजिए ग्रीन की अलग लिस्टिंग हो गई, रेड की अलग लिस्टिंग हो गई। अब उसमें होता ये है कि जब भी कस्टमर विजिट करते हैं या फिर जैसे मान लीजिए एक प्रोडक्ट मेरा रैंक हो रहा है और कस्टमर्स जाते हैं उसके ऊपर, उन्हें जो वहाँ पे सिर्फ ग्रीन कलर ही दिखेगा। अगर उनकी रिक्वायरमेंट ऐसी है कि भी उनको उसमें रेड कलर चाहिए या ब्लू कलर चाहिए, तो वो हो सकता है वो किसी दूसरे कॉम्पिटिटिव seller की लिस्टिंग पे जो है वो मूव हो जाए या वहाँ पे जो वो चले जाए, अगर उनको रिकमेंडेशन में दिखाता है या फिर वो दोबारा सर्च क्वेरी डालते हैं या फिर उन्हें रेड कलर जो है वो दूसरे seller से मिल जाए। तो ये इससे बचने के लिए हम क्या कर सकते हैं कि हम अपनी लिस्टिंग में अगर वेरिएशन क्रिएट करते हैं तो वहाँ पे कस्टमर्स को चॉइस मिल जाएगी कि भाई इसी पर्टिकुलर लिस्टिंग में ब्लू ये सारे कलर जो है वो अवेलेबल है, ब्लू रेड ब्लैक जो भी कलर्स है वो सारे अवेलेबल है, तो बायर वहीं से मूव करके जो है वो कलर्स अपने सेलेक्ट कर सकता है। दूसरा, सबकी रेटिंग्स जो है वो भी कंबाइन रहती है। अगर आप नोटिस करेंगे कि जैसे मान लीजिए कि मैंने अलग-अलग लिस्टिंग्स करके रखी हुई है, किसी पे दो रेटिंग है, किसी पे चार रेटिंग है, किसी पे पाँच रेटिंग है, किसी पे कितनी रेटिंग है, ठीक है। अगर मैं सबको वेरिएशन में रखता हूँ तो सबकी रेटिंग्स भी जो है वो कंबाइन करके आती है। तो एक तो कोई प्रोडक्ट पे सिर्फ अपने को एक रेटिंग दो रेटिंग दिखा रही है, अगर वहाँ पे अगर हम कंबाइन करके देखेंगे तो वहाँ पे बीस तीस रेटिंग्स जो है वो हो जाएगी। उसका भी जो है वो बायर पे फ़र्क पड़ता है। जब बायर्स रेटिंग्स देखते हैं तो डेफिनेटली रेटिंग्स देख के बायर जो है वो परचेज़ करते हैं, तो उसका भी जो है वो बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है सेल्स में कन्वर्ट करने के लिए। तो ये चीज़ जो है वो हम कर सकते हैं लिस्टिंग ऑप्टिमाइजेशन के लिए। बाकी जो चीज़ें हैं जैसे कीवर्ड्स हो गया, टाइटल्स हो गया, डिस्क्रिप्शन हो गया, ये आप सबको मालूम ही है। टाइटल्स के कुछ एक स्टैंडर्ड्स हैं वो आपको फॉलो करने चाहिए, जैसे कि शुरू में ब्रांड नेम हो गया, फिर उसके बाद में उसमें अगर हमारे प्रोडक्ट का कोई साइज़ है वो हमें मेंशन करना है, अगर कलर है वो मेंशन करना है, उसके बाद में कुछ स्पेसिफिक कीवर्ड्स जो हमारे प्रोडक्ट से रिलेटेड है वो वहाँ पे मेंशन करने हैं। टाइटल को भी कई लोग क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा बड़ा लिख देते हैं, बहुत ज़्यादा क्लटर जो है वो उसके अंदर कर देते हैं। इतना भी नहीं करना चाहिए और इसका भी कोई एसईओ में ज़्यादा बेनिफिट होता नहीं है। अगर हम कुछ बढ़ा चढ़ा के टाइटल लिख रहे हैं, कुछ अननेसेसरी वर्ड जो है वो उसके अंदर ऐड कर रहे हैं, वो बायर को जो है वो कन्फ्यूज़ ही करेंगे। सिंपल एंड स्वीट अगर हम टाइटल लिखेंगे तो मोबाइल व्यू में भी दिखेगा, डेस्कटॉप व्यू में भी अच्छे से दिखेगा और बायर को भी समझने में आसानी होगी। अब इसके बाद में हम जो नेक्स्ट चीज़ कर सकते हैं हमारी सेल को इंप्रूवमेंट करने के लिए, वो ये कर सकते हैं कि हम ब्रांड स्टोर बना सकते हैं। देखिए, ब्रांड स्टोर बनाने के लिए हमारी ब्रांड रजिस्ट्री में ब्रांड जो है वो रजिस्टर्ड होनी चाहिए, जो कि मुझे लगता है कि आज के समय में ज़्यादातर सेलर्स को मिल जाएगी, क्योंकि सेलर्स ये स्ट्रेटेजी सबसे पहले अपनाते हैं कि भी वो अपनी ब्रांड से Amazon पे लॉन्च होते हैं। ज़्यादातर सेलर्स ऐसा ही करते हैं, वो अपने ब्रांड के साथ में Amazon पे लॉन्च होता है। जो अपने ब्रांड के साथ में लॉन्च हो रहे हैं तो डेफिनेटली वो ट्रेडमार्क भी जो है वो रजिस्टर कराएंगे, ट्रेडमार्क अगर रजिस्टर होगा तो ब्रांड रजिस्ट्री में भी जो है वो एनरोल करेंगे। तो ब्रांड रजिस्ट्री के भी बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं हमें, ब्रांड एनालिटिक्स और वो सारी चीज़ें जो है वो मिल जाती है Amazon के सेलर सेंटर में। लेकिन यहाँ पे हम जिस ऑप्शन की बात कर रहे हैं वो है अपना ब्रांड स्टोर क्रिएट करना। ब्रांड स्टोर क्रिएट करने का बेनिफिट क्या होता है, जैसे मान लीजिए कि हम प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं और हमारी लिस्टिंग जो है वो Amazon पे लगभग 300 से 400 लिस्टिंग्स है। अब होता क्या है कि जैसे मान लीजिए किसी भी कस्टमर ने हमारे प्रोडक्ट की कोई भी लिस्टिंग जो है वो विजिट की, उसके बाद में जो हमारा, अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं, जैसे टाइटल के नीचे ऑप्शन दिखा रहा है विजिट द पिजन स्टोर, तो मतलब ये जो पिजन का ब्रांड है ना, इन्होंने अपना ब्रांड स्टोर बना के रखा हुआ है। इस पर क्लिक करेंगे ना तो बायर जो है वो डायरेक्टली हमारे ब्रांड स्टोर पे आ जाएंगे। ब्रांड स्टोर का बेनिफिट अब ये होगा कि एक तो हम सही तरीके से हमारे प्रोडक्ट्स को ऑर्गेनाइज करके रख पाएंगे। जैसे मान लीजिए कि हमारी अलग अलग कैटेगरीज में प्रोडक्ट है, हम जैसे मान लीजिए गारमेंट्स में डील करते हैं या फिर क्लोथिंग कैटेगरीज में डील करते हैं, तो हमारे प्रोडक्ट जैसे हैं मेन से रिलेटेड है, वुमेन से रिलेटेड है, फिर उसके बाद में शर्ट्स हो गई, पैंट्स हो गई। तो हम क्या कर सकते हैं, हम अपने ब्रांड स्टोर में सबसे पहले उनको कैटेगराइज कर सकते हैं, उनको जो है वो सही तरीके से ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। दूसरा बेनिफिट ये मिलता है कि जब भी कस्टमर्स हमारे ब्रांड स्टोर वाले पेज पे लैंड होते हैं तो वहाँ पे कॉम्पिटिशन नहीं मिलता है, क्योंकि बायर जो है वो हमारे ब्रांड स्टोर पर आ चुके हैं। तो वहाँ पे जो है वो बायर्स को हमारे ही प्रोडक्ट शो होंगे, तो वो एक प्रोडक्ट से दूसरे प्रोडक्ट पे भी अगर जाते हैं, अगर पूरा एक्सप्लोर भी करता है तो वो सारे प्रोडक्ट वहाँ पे अपने ही रहते हैं। तो ज़्यादा चांसेस है कि बायर को अगर एक प्रोडक्ट नहीं पसंद आ रहा है तो वो अपनी ही किसी दूसरी लिस्टिंग में जाके वहाँ से परचेज कर लें। और कई बार बायर्स को ऐसा भी होता है कि थोड़ा बहुत ट्रस्ट होता है ब्रांड के बाकी प्रोडक्ट्स के रिव्यूज़ वगैरह देख के ट्रस्ट होता है कि भाई ये ब्रांड जो है वो अच्छा है और इस ब्रांड के मुझे बाकी प्रोडक्ट्स देखने हैं कि मेरे से रिलेटेड कोई प्रोडक्ट ऐसा है जो मेरी प्रॉब्लम सोल्व कर सके, तो भी वो जो है वो ब्रांड स्टोर पर जाके प्रोडक्ट्स देख सकते हैं। तो ब्रांड स्टोर से जो है वो सेल्स में कन्वर्ट होने के चांसेस जो है वो बढ़ जाते हैं और ये हमारी ओवरऑल रैंकिंग को जो है वो इंप्रूव करने में भी हेल्प करता है। अगर हमारा ब्रांड स्टोर नहीं होता तो वहाँ पे देखिए यहाँ पे ब्रांड स्टोर विजिट करने का ऑप्शन नहीं मिलता, टाइटल के नीचे सीधा ब्रांड का ऑप्शन मिलता है। जब उस पर क्लिक करते हैं तो उस ब्रांड से रिलेटेड बाकी सारे प्रोडक्ट्स आ जाते हैं। लेकिन अगर आप नोटिस करेंगे तो उस ब्रांड से रिलेटेड प्रोडक्ट तो आ ही रहे हैं, कुछ प्रोडक्ट जो है वो दूसरे ब्रांड्स के भी वहाँ पे आ जाते हैं, कुछ जो है वो स्पॉन्सर्ड प्रोडक्ट भी जो है वो वहाँ पे दिखा देते हैं। तो हो सकता है कि कस्टमर जो हमारी प्रोडक्ट कैटलॉग पेज पे विजिट कर रहे थे वो किसी दूसरे ब्रांड की जो है वो मूव हो जाए, या उन्हें जब बाकी सभी ब्रांड्स के प्रोडक्ट दिख रहे हैं तो हो सकता है कि वो कोई दूसरे प्रोडक्ट पर भी जो है वो परचेस कर लें। तो ब्रांड स्टोर का बेनिफिट ये होता है कि वो डायरेक्टली हमारे जितने भी प्रोडक्ट्स हैं या फिर हमारे ब्रांड का जो स्टोर है वो उस पर रीडायरेक्ट होते हैं और वहाँ से जो एक्सप्लोर कर सकते हैं और परचेज कर सकते हैं। तो ये कुछ चीज़ें थी जिनको अगर हम इंप्लीमेंट करते हैं या इंप्रूव करते हैं तो हमारी सेल जो है वो डेफिनेटली इंक्रीज़ हो सकती है। तो उम्मीद करता हूँ ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। बाकी E-Commerce से रिलेटेड वीडियोज़ के लिए आप जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।